पन्नगे चै शुरेंद्रे चै कौशिके पादसंस्प्रिशी नेर्विशेश मनस्काय श्री दीरस्वामिने नमह आरहत वांग्मय में कहा गया है हमें मनुष्य जीवन प्राप्त है चोराशी लाख जीव योनियों में यह एक दुरलब जन्म होता है और हमें वह वरत्मान में प्राप्त है इस मानव जीवन में साधना करके जीव आत्मा से प्रमात्मा बन सकता है और मुक्ष को प्राप्त कर सकता है और इस मानव जीवन को अगर पापों में लगा दिया जाए तो आदमें इस मानव जीवन के बाद नरक में भी जा सकता है आदमें को यह ध्यान देना चाहिए कि मेरा यह जीवन भी अच्छा रहे और मैं आगे भी अच्छा रहे सकूँ इस जीवन के बाद क्या जो जन्म हो जो भी हो वो भी मेरा अच्छा रहे तो यह जीवन भी अच्छा रहे आगे का भी अच्छा रहे इन दोनों बातों को ध्यान में रख कर आदमें को अपने जीवन शैली पर ध्यान देना चाहिए जीवन जीने के तरीके में अहिंसा भी हो सैयम हो तप हो तो जीवन की शैली और जीवन बढ़िया हो सकता है अगर आदमें इस जीवन को प्रमाद में बुरे कारियों में और आलश्य में ग्यतीत कर देता है तो जीवन तो एक दिन सब का पूरा होता है समस्कृत में कहा गया काभ्य शास्त्र बिनो देने कालो गच्छत धीमताम यसनेनत मूर्खानाम निद्रया कल हेनवा कि जो बुद्धिमान लोग हैं समझ्धार हैं उनका ये समय बीटता है वो कोई शास्त्र की बात में Exactly की बात में कग्य सास्त्र के विनोध में बीटता है और जो मूर्ख हैं उनका जीवन व्यसनों में कि शराब पिलो वो खालो बीड़ी पिलो विस्नों में आनंद ले लेते हैं और या नींद ले लेते हैं या लड़ाई जगड़ा करते हैं ऐसे उनका जीवन का ये वाहन जीवन की गाड़ी आगे बढ़ती है तो जीवन फालतू लड़ाई जगड़े में नहीं जाना चाहिए ब्यस्नों में नहीं बुरे कारियों में नहीं धोखा धड़ी में नहीं सत कारियों में अच्छे कारियों में धर्म कारियों में परकल्यान कारियों में हमारे जीवन का समझ लगे ऐसा प्रयास रहना चाहिए खोना नहीं चाहिए पापों में विशनों में खोना नहीं चाहिए जो खोने वाला होता है उसको पस्चा ताप करना पड़ सकता है पस्चा ताप कैसे एक गाउं था गाउं में दो मित्र रहते थे युवक थे दोनों ही गरीबी की चपेट में आ गए कोई धन्दा किया घाटा लग गए और ऐसे गरीब बने कि रोटी की भी समस्या होने लग गए तो दोनों ने सोचा क्या करें प्रिवार भी है प्रिवार को भी संभालना हमारा काम है प्रिवार पालना हमारा करतव्य है पर गरीबी इतनी आधमकी है, कि बच्चों को भी पूरी रोटी नहीं दे पा रहे हैं, क्या करें, किसी को पूछे का क्या करना चाहिए, एक ब्रिद्द आदमी था गाउं में, उसके पास गए, कि बाबा बताओ क्या करें, बहुत गरीब हो गए हैं, तो वो ब्रिद्द आदमी बोला कि देखो, पंद्रे कोश दूर पर एक मंदिर है, आशा पूर्णा देवी का मंदिर है, वहाँ जाओ, देवी की आरादना करो, तप जप करो, अगर देवी प्रसन हो जाएगी, तो तुमारी गरीबी दूर कर देगी, ठीक है बाबा, दोनों पूजारी ने बता दिया, ऐसे पूजार ऐसे नाम समलन होता है, उन्होंने नाम जब शुरू किया, तपस्या भी की, तीन दिन की वो तेले की तपस्या, देवी के मंत्र का पाठ किया, वह ज़्यादा समय पाठ में लगाया, तीन दिन पूरे हुए, देवी साक्सात हाजिर हो गई, बोली क्या चाहिए, बोलो क्या चाहिए, क्या चाहिए, दोनों बोले जगदंबे गरीब हैं, हमारी गरीबी दूर कल दो, यही आश्रिवाद, यही कृपा मांगते हैं, हमारी गरीबी दूर कल दो, दाल रोटी आराम से खा सकें, इतनी कृपा कर दो, प्रिवार को अच्छी तरह पाल सके, तो देवी ने कहा ऐसा करो, तुम मेरे बिमान में बैठो, मैं बिमान को उडाती हूँ, बहुत दूर रत्न द्वीप है, मैं वहां तुम को छोड़ दूँगी, तीन गंटे का समझ मिलेगा, वहां कहीं कहीं रत्न यो गिरे हुए होते हैं, तुम घू गूम घूम करके, रत्नों को खोज खोज करके इकठा कर लेना, तीन गंटे पूरे होते ही, वापिस बिमान में बैठना होगा, मैं यहां लाकर तुम को छोड़ दूँगी, हां माता ऐसा कर लो, बिमान में दोनों को बिठाया, और वो बिमान को उडाया, देवी ने रत्न तुमें ले जा करके, विमान को उतारा, वह एक बगीचा था, थोड़ा मैदान भी था, जार जंकार ऐसे पेड़ा दी भी थे, तो देवी बोली देखो, यह विशाल बगीचा उद्यान है, इन में तुम घूम, इस में घूमो, यह जगए जगए कहीं कहीं कीमती रत्न यहा ठीक है, ठीक है, देवी तो चली गई उनको वहाँ छोड़ करके, अब दोनों मित्र थे, उनमें से एक ने काभी मैं तो थोड़ा ठक गया हूँ, फिर आराम करूँगा, दूसरा बोला, भईया यह आराम का समय नहीं, अभी तो काम करो, घुमो, रत्यास को उठास को उठाल खोजो, तीन गंटे के बाद तो यहां से उठाना पड़ेगा, अभी तीन गंटे का ही समय है, बिद्यार थे, बैठे यहां, परिक्सा का समय हो, तीन गंटे मिले हैं, और मस्टर साब तीन गंटे बाद कोफी ले लेंगे, कर बाद में उत्तर दूँगा, तो बाद में क्या होगा, तीन गटे पहले काम करो, तीन गटे निए ने ले लिए, अब उत्र दूँगा, मॉस्टर साब ने कोफिया ले लिए, अब क्या उत्र दे गा, तो वो हूँ राल हुआ, एक तो सो गया देवी बोली उठो उठो, वो दूसरा उठा, माता, मैं तो सो गया था, एक गंटा और दे दो, एक गंटा और दो, देवी बोली मैंने पहले ही ज्ञान से देख लिया कि तुमारा भग्य ठीक नहीं है, अब कोई टाइब नहीं मिलेगा, बैठो बिमान में, दोनों को बिठाय बिमान को उड़ाया, मंदिर के पास में लाकर के बिमान को उतारा, दोनों को उतार दिया, अब देखिए, तीन गंटों का बड़ा महत्व पूर्ण समय मिला था, एक ने लाब उठाया तो मालो माल हो गया, दूसरा सो गया, तो खो गया, वो का खो गया, वो गरीब का रहे गया तो मोके का लाब उठाना हमारा जिवन है उसको इस रूप में तीन गंटे क्या तीन भाग मान ले पूरा जिवन हो तो बच्पन जवानी बुढ़ा पा तीन भाग हैं इनको खो दिया फिर क्या मिलेगा तो मानव जिवन है इसमें हम बढ़िया काम करें जिवन में अहिंसा जिवन में सैयम तपश्या ये सरापिना वेड़ी इसगेट खैनी गुटका आदि नसीले पदार्थों से बच करके रहना और नईतिक ताग धोखा धड़ी नहीं करना किसी को धोखा नहीं देना जूट चोरी कपट इनसे बच के रहना चाहिए और अपनी सद भावना अहिंसा किसी जाती का आदमी हो किसी संप्रदाई का हो सब के प्रती सद भावना व्यवहार सब के साथ करना चाहिए रखना चाहिए थालतू जाती आदी को लेकर दंगा पसाद हिंसा त्या मारकाट इन चीजों में आदमी को नहीं जाना चाहिए तुझे मैत्री भाव रहे तो यह मानव जिवन है इसमें जिवन अच्छा रहे और फिर आप जितना अपना धार्मिक साधना जो हो सके जो भी स्वाध्याई है कोई नाम समलन है बीतराग का नाम समलन है बीतराग प्रभू की आरादना ऐसे उपक्रम करे ताकि हमारी चेतना अच्छी बन सके बिद्यार्थी बिद्याले में पढ़ते हैं बिद्याले में ज्यान तो मिलना ही चाहिए बच्चों को कितने बिसे हैं भुगोल खगोल आदी आदी गनित क्या भासाएं इंदी क्या अंग्रेजी क्या संस्कृत क्या ज्यान होना ही चाहिए ज्यान के साथ अच्छे संस्कार अच्छा आचार, बच्चों के दिमाग में वो अच्छे संस्कार भरने का प्रयास हो, कि वे इमाणदारी के प्रती भावना रुझान रखें, नसा मुक्त जिवन रहें उनका, और जिवन में मैत्री अहिंसा की बावना फालतू लडाई जगडा इन में नहीं जाना ये अच्छे संसकार रहें तो आज भारत के पास कितना खजाना है कितने गरंथ भारत के पास है हमारे प्राचीन गरंथों को देखें संस्कृत में क्या, प्राकृत में क्या, कितने ग्रंथ भारत की संपदा है भारत के पास ग्रंथ हैं और संथ भी हैं कितने कितने संथ अतीत में हुए हैं बले भगवान महावीर को ले लोग, कितने बगतमान में भी अपने डंग से संथ लोग हैं तो भारत के पास ये संत संपदा भी है और पंथ भी अनेक है भारत में तो ये जो चीजें हैं ग्रंथ पंथ संत इनका अच्छा उपयोग हो कि ग्रंथों से अच्छा ग्यान मिले ग्यान लिया जाए ग्रंथ पड़े पड़े तो ग्यान देंगे नहीं गाई को दुहेंगे त सबस्क्राइब उपासना करें कोई सद ज्ञान सनमती संद मार्ग दरसन संतों से मिल जाए और यह पंथ हैं पंथ लडाई जगड़ा के काइन नेबने पंथों से पत्थ मिले पत्थ दर्शन मिले तो विद्यार्थी अच्छे होंगे तो आशा करें देश का भविष्य अच्छा हो सकेगा शिक्षक हैं वे ज्ञान दाता ज्ञान देने वाले और अन्य विश्यों के अलावा या उनके साथ वो धरम अध्यात्व वो सामगरी भी प्रोष्टे रहें ताकि बच्चों के दिमाग में वो अच्छे संस्कार पुष्ट होते रहें और बच्चे अच्छे हैं वे आगे जाकर बले डोक्टर बने बले वकील बने बले कोई राजनीती में जाए अच्छे होंगे तो सब जगे आशा करें जितना होगा अच्छा काम कर सकते हैं तो राजनीती में जाएं क्योंकि राजनीती के बिना तो देश चलेगा भी कैसे तो देश को चलाने के लिए राजनीती तो जरूरी है राजनीती भी एक शेवा का मध्यम भी है बस राजनीती में रहने वाले लोग शिद्धान तवादी हो नईतिकता, moral values में निष्ठा रखने वाले हो और पवित्र शेवा यानि कि देश का कुछ उठान हो सके हमारे देश का अज्यात्मिक उठान नईतिकता का उठान हो और राजनीती में आजाए शेवा नहीं करे तो तो आना कोई मतलब नहीं कि राजनीती में तो आना सेवा का लिए सेवा के लिए आना मुल्चीज है तो ये सेवा और राजनीती एक सेवा का मध्यम है और आम जनता बले गावों में रहे चाहें शेरों में रहे जहां भी रहे जीवन अच्छा रहे गावों की जनता में बहुत धार्मिकता की रुची अपना खेती बारी करें कुछ भी करें और गावों में तो कई बार फ्री फ्रों पॉल्यूशन फ्री माहोल खेती बारी खेत अपना आराम का मस्ती जीवन ठीक है श्रम तो आदमी को रोटी चाहिए तो श्रम भी करना हो सकता है और तनाव मुक्त जीवन हो है शुद्ध माहोल हो फिर टाई मिले उतना कोई ध्यान य ऐसा भी चलता रहे तो जो कहा गया कि भारत की आत्मा गावों में रहती है भारत की आत्मा गावों में शेरों का अपना महत्व है गावों का अपना महत्व हो सकता है तो गाव हो या शेहर मुल आदमी अच्छा होना चाहिए आदमी अच्छा होगा तो शेहर भी अच्छा ह एक कोई आदमी था गाओं बाहर जाने लगा कि मैं तो गाओं के बाहर जाकर के रहूंगा पुछा भाई क्यों कि गाओं में गंदगी है तो बाहर जाकर के रहूंगा तो एक आदमी बोला अरे गाओं में तुम कहते हो गंदगी है अब तुम लोग बाहर जाओगे तो बाहर क तो भी तुम गंदगी में बना दोगे, तो कम से कम बाहर को तो अच्छा रहने दो, तुम लोग बाहर जाकर के भुष जाओगे, तुम झाओग के बाहर का अच्छाश रहने दो, तो मूल आदमी का मन सुद्ध रहे तो तन सुष्थ रहे अगर आदमी का विचार अछे रहे कि सादा जीवन उच विचार मानव जीवन का स्रिंगार जीवन में सादगी हो विचार उंचे हो अब जीवन में दिखावा कोई बड़ी बात नहीं कफ़ले मैंने कितने बड़ी आप पहन लिये बहुत बड़ी बात नहीं है गैने आपने कितने पहने बहुत बड़ी बात नहीं है बड़ी बात है आदमी के विचार कितने उंचे हैं बड़ी बात है आदमी का आचार कितना उंचा है बड़ी बात है संसकार आदमी के कैसे उंचे हैं तो ये बाहर की चीजों का ज़्यादा महत्व ने किसने कितने बड़िया बड़िया कपड़े पहने किसने कितने बड़िया गहने पहने ये थोड़ी सी गुवहार की चीज है तो जादा महत्व की चीज है ग्यान कितना हमारे पास शिक्सक हैं अब ग्यान कितना गहरा वो महत्व की बात है शिक्सक के पास ग्यान अच्छा होगा तो विद्यातियों को अच्छी सामगरी प्रोशीड आ सकेगी तो ज्यान हमारा अच्छा हो आचार संस्कार अच्छे हो यह जीवन की संपदा फिर देखें तो स्वास्थ आदमी का अच्छा रहे सरीर स्वस्थ रहे मन प्रसंद रहे ये जीवन की संपदा है तो उनकी स्वास्ते भी बहुत जरूरी है ज्ञान है पर सरीर अनुकुल नहीं तो कितना पढ़ाएगा और कैसे पढ़ाएगा तो सरीर स्वस्त हो मन स्वस्त हो बुद्धी अच्छी हो बिद्वत्ता अच्छी हो संस्कार आचार बिवहार सब अच्छे हो तो ये जीवन की संपदाएं है तो हमारे जीवन में ऐसी अज्ञात्मिक संपदाएं जिन से आत्मा का कल्यान हो सके वे हमारे जीवन में रहें तो यह आज यहां आना हुआ है तो गाउं में खुब अच्छी भावना भक्ती जो देखने को मिल रही है गाउं के लोग में खुब सांती रहे चित्त समाधी रहे और आचार संसकार जिवहार सब अच्छे रहें विद्याले प्रिवार में भी खुब अच्छा ज्यान और आचार का विकास होता रहे मंगल का झाल झाल